हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? WickTech में आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कैसे हम MacBook Pro, MacBook Air या MacBook mini, जो भी आपके पास Mac पीसी अवेलेबल है, उसके अंदर हम कैसे screen recorder, जो कि APPLE का डिफ़ॉल्ट है, Mac का native है, हम उसको यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, आजकल कोरोना वायरस का टाइम चल रहा है, हर कोई वर्क फ्रॉम होम कर रहा है, बच्चे ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हैं, सबके लेक्चर्स ऑनलाइन चल रहे हैं। तो मोस्टली जो लोग हैं उनको screen record करने की या लेक्चर्स Record करने की ज़रूरत पड़ती है, तो उसके लिए screen recorder चाहिए होता है, जिसके लिए लोग थर्ड पार्टी ऐप्स का यूज़ करते हैं, बट वो इतने अच्छे नहीं होते। बहुत से जो होते हैं वो पेड होते हैं और मोस्टली जो होते हैं इतने अच्छी क्वालिटी के नहीं होते जितना कि अच्छा APPLE का खुद का screen recorder है। ठीक है, तो आज हम इसे देखते हैं कि कैसे ये काम करता है और क्या क्या इसके फीचर्स हैं। ज़्यादा लंबा चौड़ा कोई software नहीं है, आपको कुछ download इंस्टॉल करने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है, ये पहले से ही प्रीलोडेड होता है। बस आपको इसे चलाना चाहिए, कैसे आपको चलाना है, कहाँ आपको यूज़ करना है, कैसे यूज़ करना है। तो आज मैं आपको दिखाता हूँ इस वीडियो में। चलिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये मेरे पास एक MacBook Pro है, इसके हम डेस्कटॉप पर है। आप आपको करना क्या है, कुछ नहीं करना, बहुत सिंपल है। आपको सिर्फ एक कमांड देनी है। आपके कीबोर्ड में आपको प्रेस करना है कमांड शिफ्ट प्लस फाइव। ये देखिए, अब ये आप जो देख रहे हैं, ये जो, जो पॉपअप आया है, ये आपका screen recorder है। आप इसके थ्रू स्क्रीनशॉट्स भी ले सकते हैं फुल विंडो के, और जो आपको कोई पर्टिकुलर विंडो सेलेक्ट करनी है उसके, या आपको पर्टिकुलर कोई पोर्शन सेलेक्ट करना है उसके लिए। आप यहाँ से Record भी कर सकते हैं, ऐसे ही आप Record कर सकते हैं फुल विंडो के लिए या फिर किसी सिलेक्टेड पोर्शन के लिए। ठीक है, ये आपका तो हो गए ये सब जो टैब्स हैं आपके सामने। अब हम जाते हैं ऑप्शंस के अंदर। ऑप्शंस के अंदर आपको क्या क्या मिलता है? ऑप्शंस के अंदर आपको मिलता है कहाँ आपको सेव करना है। जैसे कि मैं इसे डेस्कटॉप पर सेव कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं। इसमें हम टाइमर सेट कर सकते हैं। मुझे टाइमर की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं जितना चाहे उतना Record करना चाहता हूँ। ठीक है, तो ये हमने नॉन पे सेट कर दिया है। माइक्रोफोन, माइक्रोफोन मैं अभी जो है एक्सटर्नल यूज़ कर रहा हूँ, तो मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है, इसलिए मैंने नॉन कर दिया है। अदरवाइज आप कोई सा भी कर सकते हैं, जैसे कि inbuilt हो गया या जो भी इंस्टॉल्ड हैं, जैसे कि मेरे पास दो तीन और भी हैं, वो भी शो हो रहे हैं। ठीक है, और बाकी ये ऑप्शंस के अंदर क्या है, ये फ्लोटिंग थंबनेल, जब हम इसको स्टॉप कर देंगे वो आपको तब दिखेगा, वो आपको थोड़ी देर में मैं शो कर दूंगा। रिमेंबर लास्ट सिलेक्शन, जहां पे हमने इसे लास्ट छोड़ा था ये वहां से शुरू होगा। ठीक है, और ये है शो माउस क्लिक्स, जो भी हम माउस चलाएंगे, जो क्लिक्स करेंगे, जो ओपन करेंगे, वो हमें शो होंगे जैसे कि नॉर्मल स्क्रीन में होते हैं। ठीक है, तो अब हम करेंगे इसे Record. Record करने के लिए हमें क्या करना है, या तो हम इस बटन को प्रेस कर सकते हैं जो ऑप्शंस के साथ में है Record, या फिर हम जाके बाहर। अब देखिए हमारा जो कर्सर है वो कैमरे की शेप में आ गया है। अब हम इसको क्या करेंगे, हम इसको सिर्फ सिंपली करेंगे क्लिक। ये हमारी रिकॉर्डिंग होगी स्टार्ट। ये देखिए यहाँ पे आपको ये बटन बना गया है, ठीक है, इसका मतलब हमारी रिकॉर्डिंग चल रही है। अब जैसे कि मैं कुछ भी ओपन करता हूँ, जैसे कि मैंने ये मेरा फोल्डर है एक सूफी सॉन्ग्स का, इसको मैंने खोला, ये खुल गया। देखिए ये मैं चला रहा हूँ इसको। अब मुझे इसे करना है स्टॉप। स्टॉप करने के लिए मुझे सिंपली क्या करना है, ये स्टॉप का बटन है, मुझे इसे स्टॉप करना है। और ये देखिए ये आ गया मेरा पॉपअप विंडो जो साइड में है। इस विंडो को अब मैं करूँगा क्लिक। क्लिक करने के बाद में अब ये मेरे पास एक प्रीव्यू है, प्रीव्यू स्क्रीन है, जिसको मैं प्ले करके देख सकता हूँ क्या क्या चला, कैसे चला, ठीक है, कैसे इसने काम किया, कहाँ मेरे को क्या चीज़ करनी है, क्या चीज़ नहीं करनी है। तो मेरे हिसाब से ये अभी ठीक चल रहा है, तो मुझे अभी इसे करना है सेव। मैं इसे डिलीट कर सकता हूँ, कहीं किसी के पास शेयर कर सकता हूँ, या इसको जो है मैं स्क्वीज कर सकता हूँ, छोटा फाइल फॉर्मेट जो भी इसका चेंज कर सकता हूँ। बट मुझे ये ठीक लग रहा है तो मैं इसको क्या करूँगा, मैं इसको करूँगा डन। अब ये मैंने डन कर दिया। ये मेरा स्क्रीन जो फाइल है ये मेरे डेस्कटॉप पर यहाँ पर सेव हो गई है। जैसे कि मैंने इसकी जो सेव की जो लोकेशन थी वो डेस्कटॉप पे करी थी, तो ये डेस्कटॉप पे सेव हो गया। आप कहीं और भी कर सकते हैं, जो भी आपका डिजायर्ड लोकेशन हो। और एक दूसरा तरीका इसको क्या है ओपन करने का, हम सीधा जाएंगे यहाँ पे स्पॉटलाइट सर्च में, जो हमारी स्पॉटलाइट सर्च है इसको क्लिक करेंगे। इसमें जाने के बाद में हम यहाँ टाइप करेंगे क्विक टाइम प्लेयर, ठीक है, ये आ गया हमारा क्विक टाइम प्लेयर। अब हम इसको ओपन करेंगे। ये हमारा क्विक टाइम प्लेयर ओपन हो गया, हमें इसकी जरूरत नहीं है, हम यहाँ से इसको कैंसिल करेंगे। अब ये जो आप ऊपर देख रहे हैं ये क्विक टाइम प्लेयर अभी मेरा ओपन है। तो मैं यहाँ जाऊँगा फाइल्स में, फिर मैं यहाँ जाऊँगा न्यू स्क्रीन रिकॉर्डिंग्स में। न्यू स्क्रीन रिकॉर्डिंग्स पे जैसे ही मैं क्लिक करूँगा, फिर उसके बाद न्यू स्क्रीन रिकॉर्डिंग, और यहाँ से देखिए आप ये फिर वही पॉपअप आ गया, ठीक है ना। आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, ये बहुत ही सिंपल है। ना हमने इसमें कुछ इंस्टॉल किया है, ना हमें इसमें कुछ डाउनलोड करना पड़ा है, बस ये सिंपली हो गया। तो ये आपका बहुत ही बेस्ट software है, बहुत ही बेस्ट टूल है आपका screen recorder, जो कि आप आगे चल के यूज़ कर सकते हैं अपनी क्लासेस के लिए, अपने लेक्चर्स के लिए, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। थैंक यू वीडियोस देखने के लिए अब तक, और बाकी ये आगे भी ऐसे ही वीडियोस आते रहेंगे Tech से रिलेटेड। ये अभी मैंने चैनल अपना नया स्टार्ट किया है, बट मैं धीरे-धीरे आपके लिए और अच्छे-अच्छे वीडियोस और ऐसे ऐसे Tech जो टिप्स होते हैं, ट्रिक्स होते हैं, वो लाता रहूँगा। Thank you. Please like and share, subscribe कीजिए, क्योंकि वो मेरे चैनल को ग्रो करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस टाइम पे आपका सपोर्ट मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। धन्यवाद। Good night.